नमस्कार, विन्ध्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रेया। तापीय विद्युत परियोजनाओं में कोयले के संकट के बीच केंद्रीय कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी मंगलवार को एनसीएल मुख्यालय सिंगरौली पहुँचे थे। यहाँ वह एनसीएल के अफसरों के साथ बैठक कर परियोजना को कोयला आपूर्ति की उन्होंने समीक्षा की। एनसीएल के खदानों का भी निरीक्षण किया। कोयला मंत्री के एनसीएल दौरे को कोयला संकट के समाधान की दिशा में काफी अहम माना जा रहा है। नेशनल पावर पोर्टल की ओर से जारी आंकड़ों के तहत देश में 110 पावर प्लांट कोयले की कमी से जूझ रहे हैं। कई राज्यों में बिजली संकट और पावर कट की समस्या बनी हुई है। उत्तर प्रदेश राज्य उत्पादन निगम की अनपरा, ओबरा, पारिक्षा सहित कई प्रमुख विद्युत गृहों में पर्याप्त कोयला न होने से इकाइयों को कम क्षमता पर चलाया जा रहा है। राज्य में विद्युत आपूर्ति सुचारू बनाए रखने के लिए सरकार को दो से ढाई गुने दाम पर निजी कंपनियों से बिजली खरीदनी पड़ रही है। उत्पादन इकाइयों की ओर से कोयले की कमी आपूर्ति की दलील दी जा रही है, जबकि एनसीएल की ओर से अनुबंध से भी अधिक आपूर्ति का दावा किया जा रहा है। इस बीच केंद्रीय कोयला मंत्री प्रहलाद जोशी के दौरे से कोयला संकट के समाधान की उम्मीदें जगी हैं। केंद्रीय मंत्री मंगलवार की दोपहर सिंगरौली स्थित नॉर्दर्न कोलफील्ड लिमिटेड एनसीएल मुख्यालय पहुँचे। हेलीपैड पर एनसीएल के अधिकारियों और सिंगरौली के कलेक्टर राजीव रंजन मीना, एसपी वीरेंद्र सिंह ने संयुक्त रूप से स्वागत किया। एनसीएल के अधिकारियों के साथ वार्ता के बाद वह जयंत खदान का जायजा भी लेने पहुँचे। दूधीचुआ खदान में न्यू साइलो के निर्माण की आधारशिला रखी। रेल रैक से कोयले की आपूर्ति शुरू होने के बाद अनपरा परियोजना को कोयला संकट से आंशिक राहत मिली है। कोयला आपूर्ति को लेकर रेलवे के बाद परियोजना प्रबंधन ने सोमवार को एनसीएल प्रबंधन के साथ में साथ भी बैठक कर विभिन्न पहलुओं पर विचार विमर्श किया। भुगतान संबंधी समस्याओं के कारण अनपरा परियोजना को रेल रैक से कोयले की आपूर्ति नहीं हो पा रही थी और इससे परियोजना में कोयले का स्टॉक लगातार कम हो रहा था। रविवार को अनपरा बी परियोजना में महज आधे दिन का स्टॉक शेष रह गया था। स्थिति की गंभीरता को देखते हुए उत्पादन निगम के साथ परियोजना प्रबंधन भी लगातार रेलवे व एनसीएल प्रबंधन के संपर्क में था। रविवार को रेलवे के एडीआरएम के साथ परियोजना प्रबंधन की हुई बैठक में दो रेल रैक कोयला आपूर्ति पर सहमति बनी थी। अनपरा परियोजना प्रबंधन के अनुसार कोयला संकट को देखते हुए सोमवार को एनसीएल प्रबंधन की ओर से भी अपनी सहमति दे दी गई है। पश्चिम यूपी सहित पूर्वांचल के कई हिस्सों में आई आंधी पानी के कारण पारा लुढ़कने से प्रदेश में बिजली की मांग में भारी गिरावट दर्ज की गई है। इससे पारिशा व हरदुआगंज की इकाइयों को रिजर्व शटडाउन पर ले लिया गया है। वहीं अनपरा में अनपरा के बिजली घरों में भारी थर्मल बैंकिंग की जा रही है। कोयला संकट के कारण लोड कम करने के साथ ही इस समय प्रदेश में बिजली की मांग में कमी से परियोजना को थर्मल बैंकिंग का भी सामना करना पड़ रहा है। एनसीएल मुख्यालय में सीएमडी सहित अलग अलग प्रोजेक्ट के जीएम के साथ समीक्षा बैठक के बाद पत्रकारों से चर्चा करते हुए प्रहलाद जोशी ने कहा कि कोयले की कमी को लगातार पूरा किया जा रहा है। बिजली कंपनियों को जरूरत के हिसाब से कोयला उपलब्ध कराया जा रहा है। उन्होंने स्वीकार किया है कि कोयले की कमी के कारण एवं आयात में रुकावट के चलते कुछ समय समस्याएं उत्पन्न हुई थी, लेकिन अब धीरे-धीरे उसे भी पूरा किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि घरेलू कोयला से बिजली उत्पादन में 24% बढ़ोतरी हुई है, जबकि बाहर से आयात कोयले की आपूर्ति में 30% की कमी आई है, जिसके कारण यह समस्या उत्पन्न हुई है। हालांकि मंत्री ने बताया है कि कोल इंडिया के पास 4 दिन का कोयला का स्टॉक है। बिजली घरों को कोल इंडिया से 2 मिलियन टन कोयला प्रतिदिन उपलब्ध कराया जा रहा है।
टारगेट तो कर रहे हैं NCL as a specific I am telling, तो इस पर टारगेट तो कर रहे हैं एनसीएल। और बाकी जो है कोयला का बिजली क्षेत्र के जो ज़रूरत है हम ज़रूर पूरा कर रहे हैं और आगे भी करेंगे। मैं इतना ही कहना चाहता हूँ, जो कोयला का बिजली के लिए ज़रूरत है वो पूर्ति करने के लिए कोल इंडिया सहित हम बहुत कोशिश कर रहे हैं। और आज के दिन में चार दिन का स्टॉक है और स्टॉक थोड़े थोड़े, I am, मैं ये नहीं बता रहा हूँ कि बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, लेकिन थोड़े थोड़े बढ़ रहा है। अभी पहले 7.2, 7.3 था, आज के दिन में 7.5 मिलियन टन जन जनकोस में स्टॉक है। तो इसलिए आगे भी ये जो 2 मिलियन टन का, टू, टू मिलियन प्लस का बिजली क्षेत्र से डिमांड है, कोल इंडिया, सिंगरेनी और कैप्टिव सब मिला के ये आपूर्ति हम ज़रूर करेंगे।